Study I Q I S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों भारत के अंदर एक बॉडी है जिसका नाम है IAMAI, जिसका फुल फॉर्म है Internet and Mobile Association of India. और जाहिर सी बात है, अगर ये बॉडी भारत के अंदर है, ऑर्गेनाइजेशन भारत के अंदर है, तो इनको सपोर्ट करना चाहिए भारत के कंपनीज को। जो भारत के अंदर start-ups हैं उनको ज़्यादा प्रमोट करना चाहिए, सपोर्ट करना चाहिए। लेकिन भारत के start-ups के द्वारा बड़ा आरोप लगाया गया है कि ये जो बॉडी है वो बड़े-बड़े जो फर्म्स हैं, जो Big Tech कंपनीज हैं, जिसका नाम है Google, अमेजॉन, Facebook, इस तरह के कंपनीज को ये ज्यादा फायदा पहुंचाने की कोशिश करते हैं। ये आप देख सकते हो, स्टार्टअप से IAMAI parroting pro foreign big tech views. तो इसको हम डिटेल से जानेंगे कि एग्जैक्टली यहां पर हुआ क्या है, यहां पर Big Tech propaganda क्या बेसिकली बताया जा रहा है, फॉरेन और लोकल को लेकर क्यों यहां पर डिबेट हो रही है, काफी कुछ आपको जानने को मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा, अगर आप UPSC 2024 की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये वाला जो हमारा बैच है फिफ्थ ऑफ मे से स्टार्ट हो रहा है। इसके अंदर आपको प्रीलिम से लेकर इंटरव्यू की पूरी तैयारी जो है एक ही बैच में आपको मिलेगी। और खासकर अगर आप ये बैच क्लियर करते हो, प्रीलिम्स का एग्जाम क्लियर करते हैं, तो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में मेंस रेसिडेंशियल प्रोग्राम दिया जाएगा। तो हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में इसका जाकर लिंक दिया हुआ है, वहां पर जाकर यूज करिए कोड अंकित लाइव ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिले। या फिर इसके अलावा ईपीएफओ का जो क्रैश कोर्स हो गया वो फोर्थ मई से स्टार्ट हो रहा है। इसके अलावा 2025 का बैच है, ग्रेड बी का एग्जाम है आरबीआई का। Just use this code Ankit live to get maximum discount. और इसके साथ साथ अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली हो क्या रहा है। देखिए यहां पर भारत में एक बहुत बड़ा विवाद स्टार्ट हो गया है। Indian start-ups, जो बड़े-बड़े आजकल start-ups हो रहे हैं ना भारत के अंदर, आपने देखा होगा पिछले एक दशक में कई सारे start-ups सामने आए हैं। अब ऑब्वियस सी बात है, ये जो start-ups हैं उनको बहुत बड़े-बड़े इंटरनेशनल कंपनीज से सामना करना है, जैसे Google हो गया, Facebook हो गया, उनके पास बहुत सारी पावर्स हैं। तो Indian start-ups का आरोप लगाया गया है IAMAI के ऊपर, Internet and Mobile Association of India के ऊपर, कि ये जो बॉडी है वो भारत के start-ups को फेवर ना करके, मतलब कि सपोर्ट ना करके, जो बड़े-बड़े टेक कंपनीज हैं Google, Meta, उनको यहां पर जो है सुविधाएं प्रोवाइड करती है, उनके, उनके लिए आवाज उठाती है। वैसे मैं आपको बता दूं, जो IAMAI है ये एक नॉन फॉर प्रॉफिट इंडस्ट्री है जो कि रजिस्टर्ड है अंडर सोसाइटीज रजिस्ट्रेशन एक्ट 1860। ये बेसिकली क्या करती है कि ऑनलाइन और mobile के अंदर जो वैल्यू एडेड सर्विसेज होते हैं उसको, उसके इंटरेस्ट को रिप्रेजेंट करती है, कंज्यूमर्स के लिए जो बिजनेसेस हैं उनको रिप्रेजेंट करती है, ताकि देश में सब कुछ अच्छा चलता रहे, यहां पर किसी भी प्रकार का डिस्क्रिमिनेशन ना हो। लेकिन Indian start-ups ने आरोप लगाया है इस बॉडी के ऊपर कि ये लोग बड़े-बड़े कंपनीज को फायदा पहुंचाते हैं। और इनफैक्ट ये भी आरोप है कि इसका जो ऑर्गेनाइजेशन है उसमें जो लोग हैं इस ऑर्गेनाइजेशन में वो उसके अंदर भी अगर आप देखोगे तो बड़े-बड़े जो Big Tech कंपनीज हैं, Google, Meta, उन्होंने अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को इसके अंदर डाल रखा है, जिसकी वजह से जो Indian start-ups हैं जो यहां पर बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं वो पीछे हो जाते हैं, उनको सपोर्ट नहीं मिल पाता। और एक तरह से आप ये समझिए कि यहां पर Indian start-ups एक तरफ और दूसरी तरफ IAMAI, इन दोनों के बीच में पूरा मामला हो गया है। और ये फॉरेन और लोकल का इश्यू हो गया है कि जो क्या फॉरेन के कंपनीज को हमें ज्यादा बढ़ावा देना चाहिए या फिर जो लोकल start-ups हैं, भारत के start-ups हैं, उनको हमें ज्यादा सपोर्ट देना चाहिए। क्योंकि अल्टीमेटली Indian start-ups का ये कहना है कि जो भी अगर इश्यूज आते हैं, जो भी रूल्स रेगुलेशन सामने आते हैं, उसमें ज्यादातर ये देखने को मिलता है कि बिगर जो कंपनीज हैं, Big Tech कंपनीज हैं, वो अपना रूल रेगुलेशन छोटे-छोटे कंपनीज के ऊपर थोप देती हैं, जिसकी वजह से हमें वो फॉलो करना पड़ता है। तो अब यहां पर क्वेश्चन यह है कि जो भारत के start-ups हैं वो IAMAI से क्यों अनहैप्पी, ऐसा क्या हुआ है? तो मैं आपको बता दूं, अभी recently parliamentary standing committee on finance, इनका यहां पर कुछ रिकमेंडेशन सामने आया था। अगर आप इस समय देखोगे दुनिया भर के अंदर ना कई सारे एंटी कॉम्पिटिटिव प्रैक्टिसेस जो हैं जो कि Big Tech कंपनीज के द्वारा किए जाते हैं। आपने रिसेंटली देखा ना Google के ऊपर फाइन लगाया गया था, आई थिंक शायद 1300 करोड़ के आसपास का, राइट। तो ये जो फाइन है उसको सुप्रीम कोर्ट ने से लेकर हर किसी ने यहां पर माना है। तो बेसिकली क्या है कि एंटी कॉम्पिटिटिव प्रैक्टिसेस ना हो, जो Google और Facebook जैसे बड़े-बड़े कंपनीज हैं वो क्या करते हैं, कंपटीशन को खत्म करने की कोशिश करते हैं। तो ऑब्वियस सी बात है, अगर ये भारत में आकर कंपटीशन खत्म करेंगे तो कैसे इंडियन कंपनीज आगे आ पाएंगी। तो बेसिकली आरोप यहां पर यही है कि recently parliamentary standing committee on finance का कुछ रिकमेंडेशन आया था ताकि एक लेवल प्लेइंग फील्ड हो सके, भारत में एंटी कॉम्पिटिटिव प्रैक्टिसेस ना हो। लेकिन यहां पर उस रिकमेंडेशन को क्रिटिसाइज किया IAMAI ने। आई होप कि आपको समझ में आ रहा होगा। देखो बेसिकली क्या है, सरकार की तरफ से पार्लियामेंट के अंदर यहां पर स्टैंडिंग कमेटी की कुछ रिपोर्ट सामने आई, कुछ रिकमेंडेशन सामने आया, उसके, उसके बारे में मैं आपको आगे बताऊंगा यहां पर। लेकिन इस रिकमेंडेशन में बेसिकली यही कोशिश था कि भारत में एंटी कॉम्पिटिटिव प्रैक्टिस ना हो, जिसको लेकर Indian start-ups उसका स्वागत कर रहे थे कि हाँ ऐसा होना चाहिए। लेकिन ये जो बॉडी है, भारत की जो बॉडी है Internet and Mobile Association of India, उन्होंने इसको सपोर्ट करने के बजाय उसको क्रिटिसाइज कर दिया कि ये जो रिकमेंडेशन सरकार लेकर आ रही है पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी के द्वारा जो दिया गया है रिकमेंडेशन, उसकी वजह से इनोवेशन नहीं होगा, ये नहीं होगा, वो नहीं होगा, जिसकी वजह से जो Indian start-ups हैं वो खुश नहीं है। अब क्वेश्चन ये है कि स्टैंडिंग कमेटी ने क्या रिकमेंडेशन दिया। देखो यहां पर आपको पता ही है ना, स्टैंडिंग कमेटी होती है पार्लियामेंट के अंदर जो अलग-अलग चीजों के ऊपर रिकमेंडेशन देती है। तो एंटी कंपटीशन रिकमेंडेशन लाया गया है इस कमेटी के द्वारा, और इसमें सबसे पहले यह बोला गया कि हमारे देश में एक्स एंटे रेगुलेशन होना चाहिए। देखो क्या होता है ना, एक होता है एक्स एंटे रेगुलेशन और एक होता है पोस्ट एंटे। एक्स एंटे एक सेकंड में आपको बताता हूँ, एक्स एंटे और दूसरा होता है पोस्ट एंटे। अब जैसे कि मान लो मान लो Google ने Google ने अगर कोई ऐसा काम किया है जो कि कंपटीशन के विरुद्ध है, उसने कुछ गलत काम किया, तब उसके ऊपर फाइन लगाकर क्या होगा? क्योंकि उसने तो कंपटीशन को खत्म करने की कोशिश की, उसके बाद अगर आप फाइन लगाओगे तो पहले की जो कंपनीज हैं वो तो डूब चुकी हैं, फिर तो क्या ही हो सकता है, राइट। तो उस तरह के रेगुलेशन को कहते हैं पोस्ट एंटे। लेकिन जो स्टैंडिंग कमेटी है उन्होंने कहा कि नहीं, हमें एक्स एंटे जो रेगुलेशन है वो लाना चाहिए। एक्स एंटे का मतलब होता है कि इन कंपनीज जो बड़े बड़े टेक कंपनीज हैं उनके ऊपर पहले से ही बहुत सारा रेगुलेशंस हो, रूल्स एंड रेगुलेशन उनको फॉलो करने होंगे ताकि ये बड़े कंपनीज कंपटीशन को भारत में खत्म ना कर सकें। तो ये रिकमेंडेशन पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी के द्वारा दिया गया। और इसके साथ साथ यहां पर एक और चीज बोला गया, आपने सुना होगा ना बैंकिंग के अंदर क्या होता है, सिस्टमिकली इंपॉर्टेंट बैंक आपने सुना होगा, डोमेस्टिक सिस्टमिकली इंपॉर्टेंट बैंक्स आप सुनते होंगे। जैसे भारत के अंदर तीन बैंक्स हैं, एसबीआई है, आईसीआईसीआई है, एचडीएफसी है, राइट। उसी तरीके से यहां पर रिकमेंडेशन एक और आया था यहां पर कि हमें सिस्टमिकली इंपॉर्टेंट डिजिटल इंटरमीडियरीज ये भी डिक्लेयर करना चाहिए। जैसे कि मान लो अगर Facebook को या फिर Google को, एप्पल को अगर ये सिस्टमिकली इंपॉर्टेंट डिजिटल इंटरमीडियरीज में अगर रख दिया जाएगा तो इन कंपनीज को ज्यादा रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉलो करने होंगे। तो बेसिकली क्या है, इसका स्वागत होना चाहिए था, इसको सपोर्ट करना चाहिए था सभी को। लेकिन जैसा मैंने आपको बताया, ये जो IAMAI है उन्होंने इसका विरोध कर दिया कि पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी ने ये जो रिकमेंडेशन दिया है इसकी वजह से प्रॉब्लम हो सकता है। उन्होंने क्या बोला, देखो यहां पर उनका यह कहना है कि ये जो रिकमेंडेशन है वो बहुत ही एम्बिगुअस है, ब्रॉड रिकमेंडेशन है, इसकी वजह से देश में इनोवेशन नहीं होगा, कंपटीशन नहीं रहेगा, बेनिफिट नहीं मिलेगा छोटे छोटे प्लेयर्स को, ऐसा ये IAMAI कह रही है। लेकिन दूसरी तरफ जो भारत के कई सारे start-ups के फाउंडर्स हैं उन्होंने पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी का स्वागत किया है कि हाँ ऐसा होना चाहिए, भारत में कंपटीशन बनने के लिए इस तरह के रेगुलेशन लाना जरूरी है। लेकिन IAMAI ऐसा नहीं चाहती। देखो भारत के कुछ start-ups जैसे कि आप देख सकते हो रोहन वर्मा है जो कि सीईओ है मैप माई इंडिया के, ठीक है, और उन्होंने यहां पर देखो क्या कहा कि it is distressing to know that IAMAI जो कि भारत के लिए एक बॉडी बनाई गई थी वो Big Tech कंपनीज के लिए आवाज उठा रही है, उनके सपोर्ट में यहां पर आवाज उठा रही है, जो कि ऐसा नहीं होना चाहिए था। फर्दर उनका कहना था कि आई होप एवरीवन रियलाइजेज कि जो IAMAI के अंदर जो चेयरपर्सन है और जो वाइस चेयरपर्सन है वो दोनों ही फॉरेन जो Big Tech कंपनीज हैं उनके ही रिप्रेजेंटेटिव्स हैं एक तरह से। तो भारत के लिए जो बॉडी बनी थी, भारत के सपोर्ट के लिए जो बॉडी बनी थी, वो एक प्रकार से बड़े-बड़े जो टेक कंपनीज हैं उनको फायदा पहुंचाने के लिए काम कर रही है, जो नहीं होना चाहिए था। आप, आप देखोगे शार्क टैंक के अंदर यहां पर अनुपम मित्तल जो कि फाउंडर हैं शादी डॉट कॉम के, उन्होंने भी इसको लेकर सपोर्ट किया और कहा कि ये जो इशू है वो भारत के Indian start-ups के लिए खड़ा होना चाहिए, जो पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी का रिकमेंडेशन आया है उसको लागू करना चाहिए। उन्होंने कहा कि जो IAMAI है वो Big Tech propaganda कर रही है, मिस इन्फॉर्मेशन फैला रही है जानबूझकर, ताकि इस तरह के रिकमेंडेशन भारत में लागू ना हो और बड़े-बड़े जो Google और Meta जैसे कंपनीज हैं उन्हीं को ही फायदा पहुंचे। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि एग्जैक्टली चल क्या रहा है, ये Big Tech propaganda है क्या। बेसिकली Indian start-ups आरोप लगा रही है IAMAI के ऊपर कि ये लोग बड़े-बड़े फॉरेन कंपनीज का सपोर्ट कर रहे हैं rather than supporting our own Indian startups. तो आपका क्या मानना है इसको लेकर, आप बता सकते हो कमेंट सेक्शन में। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हैं कि इन चार में से कौन सा स्कीम गवर्नमेंट का नहीं है? ये आप देखोगे तो फाइनेंशियल इंक्लूजन स्कीम्स आपको देखने को मिलेगा। इसमें से कौन सा स्कीम गवर्नमेंट ने लॉन्च नहीं किया ये आपको बताना है। और इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूं। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया, UPSC हो या फिर कोई भी बैच आपको लेना हो, just use the code Ankit live to get maximum discount. And I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।